तो आइए आज हम बनाते हैं chole. तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, काबुली चने को रात में पानी में भिगा कर रख देंगे, जिससे कि चना जो है अच्छे से फूल जाए। मैं यहाँ पर बड़े वाले काबुली चने का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई सा भी ले सकते हैं। इस चने को हमें बॉयल करना है तो हम इसे प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम इसे बॉयल करेंगे, उससे पहले हम इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो तेज़पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च। बॉयल करने से पहले आप इसमें कुछ खड़े मसालों का इस्तेमाल कर दें, जिससे कि इसका फ्लेवर जो है चने में बहुत अच्छे से ऑब्जर्व हो जाता है और बहुत टेस्टी लगता है। आधी छोटी चम्मच डालेंगे हम इसमें मीठा सोडा, एक चम्मच डालेंगे हम नमक। अब बिल्कुल हलवाई की कलर जैसा जैसा हलवाइयों का आता है उसका कलर आ जाए तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें एक से दो डाल देंगे सूखा आंवला। आप इसकी जगह चाय पत्ती का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आंवला हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है, तो आंवला हो तो आप आंवले का इस्तेमाल करें। अब बॉयल करने के लिए हम इसमें डालेंगे पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बस इतना होना चाहिए कि chole जो है अच्छे से डूब जाए। पानी डालने के बाद अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और हम इसे गैस पर रख देंगे बॉयल होने के लिए। जब तक इसमें सीटी आ रही है तब तक हम कुछ मसाले रेडी कर लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, एक पैन रख देंगे और उसमें डालेंगे आधा कप पानी। बहुत ज़्यादा पानी नहीं, बहुत थोड़ा सा पानी होना चाहिए। उसके बाद अब हम इसमें दो से तीन बड़े साइज़ के कटे हुए प्याज डाल देंगे, दो से तीन लहसुन की कलियाँ डाल देंगे, तीन से चार सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और दो बड़े चम्मच हम डालेंगे साबुत धनिया। अब हम इसे बॉयल करना है। बहुत अच्छे से इसे आप बॉयल करें, इसका पानी ना बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर देख सकते हैं अच्छे से बॉयल हो गया है, ये ठंडा हो गया है, पानी बहुत ज़्यादा नहीं है। तो अब हम इसे एक ब्लेंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, इसी पानी से आपका पेस्ट रेडी करना है। साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच के करीब छोले मसाले। आप किसी भी कंपनी का छोले मसाले ले सकते हैं। बस ढक्कन बंद करेंगे और पेस्ट रेडी कर देंगे। बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, हमें दरदरा ही रखना है। देखिए हमने कुछ इस तरह से इसे दरदरा ही रखा है। अब हम क्या करेंगे, दो से तीन टमाटर लेंगे और इसे बड़े साइज़ में इस तरह से कट कर लेंगे। कट करने के बाद हल्का सा पानी डालेंगे, ब्लेंडिंग जार में डालेंगे और हम इसका प्यूरी जो है रेडी कर लेंगे। तो ये हमारा टमाटर का प्यूरी भी जो है रेडी हो गया है। आप चाहे तो कट करके भी डाल सकते हैं। इधर कुकर को भी हम चेक कर लेते हैं, इसमें सीटी आ गई है, ठंडा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने आंवला डाला था इसे निकाल देंगे। अगर आपको इसका टेस्ट पसंद है तो आप ना निकालें ये, क्योंकि नुकसान नहीं है, ये अच्छा ही हमारे स्वास्थ्य के लिए। अब इस तरह से आप एक चने ले लें, अच्छे से इसे आप चेक कर लें कि हमारे ये चने अच्छे से बॉयल हुए नहीं। चने अच्छे से बॉयल हो गए हैं। आपको इसमें ये जो खड़े मसाले डालें, अगर उसका टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इसे निकाल दें, पसंद है तो आप उसमें रहने दें। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे हम अपना ऑयल, जो भी आप खाते हो, मस्टर्ड ऑयल या जो भी आप खाते हो ऑयल डाल दें। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें एक पिंच के करीब डाल देंगे हींग, एक चम्मच के करीब डाल देंगे हम जीरा। अब जैसे जीरा थोड़ा सा लाल हो जाए तो अब हम ये जो प्याज धनिया बॉयल करके पेस्ट बनाए थे सबसे पहले हम वो डालेंगे और इसे हम अच्छे से भुनेंगे लो फ्लेम पे। जैसे जैसे इसे आप भूनते जाएंगे इससे बहुत ही प्यारी खुशबू आने लगेगी। जैसे लगे आपको ये थोड़ा सा भून गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अब इन मसालों को भी हम इनके साथ अच्छे से एक से दो मिनट तक भून लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे, बिल्कुल भी हाई नहीं करेंगे, नहीं तो मसाले हमारे जल जाएंगे। लो फ्लेम पे इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हो मसाले जो है काफ़ी अच्छे से भून गए हैं, इसके ऊपर जो ऑयल है वो दिखने लगा है। अब ये जो टमाटर का पेस्ट बना कर रखा था, ये पेस्ट भी हम इसमें डाल देंगे और इस टमाटर के पेस्ट को भी हम इसके साथ अच्छे से लो फ्लेम पे हम भूनेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। ये मसाले और अच्छे से पक जाए, हम क्या करेंगे, एक से दो मिनट तक इसे ढक कर पका लेंगे। एक मिनट हो जाए तो बस अब हम मसालों को चेक कर लेंगे। तो आप देख रहे हैं मसाले जो है काफ़ी अच्छे से भून गए, इससे बहुत प्यारी खुशबू आ रही है। अब हमने ये जो चने बॉयल करके रखे थे, ये चने पानी के साथ ही हम डाल देंगे। हम और एक्स्ट्रा पानी नहीं डालेंगे और उस पानी को फेंकेंगे भी नहीं। एक बार मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। आपको लगता है पानी और भी ज़्यादा लगेगा तो इसमें आप थोड़ा पानी और डाल दें। मैंने यहाँ पर बिल्कुल पानी नहीं डाला है, बस अब हम इसे ढक देंगे। ढक कर हम अच्छे से एक से दो बॉयल आ जाए तब तक हम इसे पका लेंगे। बीच बीच में आप इसे चेक करते रहें। यहाँ पर देखिए एक बॉयल आ गया है तो एक बार हम इसे मिला देंगे। आपको लग रहा है कि इसमें पानी और जाएगा तो आप अपनी ग्रेवी के हिसाब से इसमें पानी की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे एक मिनट तक और हम इसे पकने देते हैं। तो ये हमारा छोला बनकर बिल्कुल तैयार है। हम इसे भटूरे के साथ सर्व कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर chole का कलर दे सकते हैं, बिल्कुल मार्केट की तरह है और टेस्ट में भी बहुत ही यम्मी है। इस तरह से एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो ये हमारी छोले भटूरे की थाली बिल्कुल रेडी है। आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा।